Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपके लिए प्रॉफिट लॉस के क्वेश्चन करा रहा हूं और साथ में reasoning का कैलेंडर का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो कराऊंगा लास्ट में, उसे जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, एक मेज तेरह परसेंट लाभ पर बेची जाती है, यदि इसे पच्चीस रुपए अधिक पर बेचा जाता है तो लाभ अठारह परसेंट होता है, मेज का लागत मूल्य है। देखिए पहले मेज को कितने रुपए में बेचा जा रहा था? तिरसठ परसेंट में, प्रतिशत में बेचा रहा था तेरह परसेंट में, अब तेरह परसेंट में बेचा जा रहा है। लेकिन यदि इसी मेज को हम पच्चीस रुपए अधिक पर बेचेंगे तो हमें अठारह परसेंट का फायदा हो जाएगा, यानी कि तेरह परसेंट से बढ़कर के अठारह परसेंट हो जाएगा। तो परसेंट में देखो कितना फायदा हो जाएगा, तेरह परसेंट से बढ़ के अठारह परसेंट हो गया तो प्रतिशत में फायदा हो गया हमको पांच रुपए, पांच परसेंट का, सॉरी रुपए नहीं पांच परसेंट का। जब तेरह परसेंट से अठारह परसेंट पे पहुंच गए तो परसेंट में फायदा हो गया पांच परसेंट में, और रुपए में हमें कितना अधिक मिल रहा था, पच्चीस रुपया अधिक मिल रहा था। भाई देखो परसेंट में कितना अधिक मिल रहा है, पांच परसेंट अधिक मिल रहा है। तेरह से अठारह पहुंच रहे हो, पांच परसेंट अधिक मिल रहा है, और रुपया कितना अधिक मिल रहा है, पच्चीस रुपया अधिक मिल रहा है, यानी कि पांच परसेंट की वैल्यू पच्चीस रुपया है। आपसे पूछ रहा है लागत मूल्य बताइए क्या होता है, और लागत मूल्य आप अच्छे तरीके से जानते हैं कितना होता है, अपने आप में सौ परसेंट होता है, मतलब सौ परसेंट का मान आपको निकालना है। जब पांच परसेंट की वैल्यू पच्चीस तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी, पांच हो जाएगी। एक परसेंट की वैल्यू पांच तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी, पांच सौ। बताइए नहीं कर पाओगे क्या? ठीक है, ऐसे भी कर सकते थे, पांच परसेंट की वैल्यू पच्चीस तो पांच से इसमें डिवाइड दे दो, सौ परसेंट का मान निकालने के लिए सौ से मल्टीप्लाई, तो पांच से पच्चीस पांच बार में गया, पांच का मल्टीप्लाई सौ से कर दो, पांच सौ आ गया। ठीक है, क्लियर है ना सभी को? तो आपको इस तरीके के सवाल में कभी कोई समस्या नहीं रहनी चाहिए। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, उन्नीस परसेंट की हानि सत्रह परसेंट लाभ में बदल जाती है जब विक्रय मूल्य में एक सौ बासठ रुपए की वृद्धि हो जाती है, वस्तु का क्रय मूल्य होगा। क्रय मूल्य मतलब सौ परसेंट का मान पूछ रहा है। अब आपको ऐसा प्रश्न कभी भी मिले कि उन्नीस परसेंट की हानि सत्रह परसेंट लाभ में बदल जाती है, या फिर उन्नीस परसेंट की हानि की अपेक्षा सत्रह परसेंट लाभ होता है, ऐसा सवाल रहे तो आप एक जगह हानि हो एक जगह लाभ हो, दोनों को आप जोड़ लेंगे। तो उन्नीस प्लस सत्रह दोनों को आप क्या कर लोगे, जोड़ लोगे। ठीक है, इनटू कॉस्ट प्राइस बराबर कितने के है, एक सौ बासठ रुपए में है। उन्नीस परसेंट की हानि सत्रह परसेंट लाभ में बदल जाती है, दोनों को जोड़ लिया। जब विक्रय मूल्य में एक सौ बासठ रुपए की वृद्धि हो जाती है, वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, हमें क्रय मूल्य निकालना है, ये कॉस्ट प्राइस की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, चलिए उन्नीस और सत्रह छत्तीस, गुने सीपी निकालना है बराबर एक सौ बासठ। अब देखिएगा सीपी बराबर एक सौ बासठ, ये मल्टीप्लाई वाला छत्तीस कहां जाएगा, इधर बटे में छत्तीस आ जाएगा। ठीक है, हमें क्या करना है, क्रय मूल्य निकालना है। क्रय मूल्य मतलब सौ परसेंट का मान निकालना है, तो सौ से हम गुना कर देंगे यहां पे, आराम से कॉस्ट प्राइस निकल के आ जाएगा। चलो कटाओ, छह छिंग छत्तीस और छह से इसको कटाएंगे, छह दूनी का बारह, चार बचेगा बयालीस, छह सत्ते बयालीस, सत्ताईस बार में गया, सत्ताईस का मल्टीप्लाई सौ से कर दो तो ये सत्ताईस सौ हो जाएगा और बटे में कितना, छह, छह से डिवाइड करेंगे, चलो डिवाइड कर दो, छह चौके चौबीस, सत्ताईस में चौबीस के तीन बचेगा, तीन में जीरो लगा देंगे तीस, छह पंजे तीस और एक जीरो चार सौ पचास। तो कॉस्ट प्राइस कितना निकल के आ गया भाई, चार सौ पचास। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक दुकानदार चीनी को कुछ इस तरह से बेचता है कि 950 ग्राम चीनी विक्रय मूल्य एक किलो चीनी के क्रय मूल्य के बराबर हो, लाभ उसका लाभ प्रतिशत क्या है। यानी कि 950 ग्राम चीनी का जो विक्रय मूल्य है वो एक किलो चीनी के क्रय मूल्य के बराबर है। जैसे कि मान लो एक किलो चीनी आपने सौ रुपए की खरीदी, ठीक है, एक किलो चीनी सौ रुपए की खरीदी तो आप 950 ग्राम सौ रुपए की बेचोगे। एक किलो मतलब एक हजार ग्राम खरीदोगे सौ रुपए में और बेचोगे कितने, 950 ग्राम, ठीक है, 950 ग्राम। सौ रुपए में एक हजार ग्राम खरीदी, एक किलो का मतलब एक हजार ग्राम खरीदी और सौ रुपए में आपने बेची कितनी, 950 ग्राम, तो आपने फायदा कितना कमा लिया, 50 ग्राम का फायदा आपने कमा लिया, ठीक है, 50 ग्राम का आपने फायदा कमा लिया। वही फायदा प्रतिशत में पूछ रहा है क्या होगा। देखिएगा 950 ग्राम चीनी को 1000 ग्राम के वो बराबर रखता है, 950 ग्राम बेचता है और यहां पे 1000 ग्राम सौ रुपए में खरीदी, सौ रुपए में 950 ग्राम बेची, तो उसने फायदा कमा लिया 50 ग्राम का, ये उसने बचा लिया, यही उसका फायदा है, ठीक है। तो लाभ प्रतिशत आप निकाल लीजिए आराम से, कितने का लाभ हो रहा है भाई, 50 का। ये 50 का लाभ कब हो रहा है, जब आप 950 ग्राम में बेच रहे हैं, तो जो तोली गई माप होती है ना उसे आप नीचे रखते हो, ठीक है, प्रॉफिट को ऊपर, जो तोली गई माप है उसे आप नीचे रखेंगे और 100 से गुना कर देंगे, जीरो से जीरो कट जाएगा, पांच एकम पांच, पांच से पिचानवे उन्नीस बार में कट जाएगा, ठीक है, और 19 से कटा दो 100 को, तो 19 से 100 को कटाएंगे तो 19 एकम 19, नहीं नहीं 19 से एकम 19 नहीं, 19 पंजे पिचानवे कटेगा पूरा, 100 में से पिचानवे कट गया, 5 बचेगा, 5 में जाएगा नहीं तो 5 ऊपर बटे में 19, पांच पूर्णांक पांच बटे उन्नीस परसेंट, पांच पूर्णांक पांच बटे उन्नीस परसेंट, मतलब पहला ही ऑप्शन सही जवाब है। अब देखते हैं अगला सवाल।
अगला प्रश्न है, 720 रुपए में 17 गेंद बेचने पर 5 गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, एक गेंद का क्रय मूल्य होगा। रुपए में एक गेंद का क्रय मूल्य पूछ रहा है, क्या होगा? ठीक है, कॉस्ट प्राइस आपको निकालना है। चलिए, सबसे जरूरी बात है यहां पे आपको कॉस्ट प्राइस निकालना है और जो चीज समझनी है उसे समझिए। 720 रुपए में 17 गेंद बेची तो 5 गेंद के क्रय मूल्य के बराबर हानि हो गई, 5 गेंद के क्रय मूल्य के बराबर हानि हो गई। ठीक है, अगर हम इस 5 को पहले ही निकाल देंगे तो हानि नहीं होगा, हानि नहीं होगा। ठीक है, तो 720 रुपया हमने रख लिया, 17 गेंद में से 5 गेंद को निकाल दिया तो गेंद बचेंगी कितनी भैया, 12। अब हमको कोई नुकसान नहीं होगा, तो 12 से इसको कटा दो, बारह छिंग बहत्तर और एक ही जीरो साठ, तो एक गेंद का जो क्रय मूल्य है वो 60 रुपया है और यही हो जाएगा आपका आंसर डी ऑप्शन। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, एक रुपए में 12 टॉफियां बेचने पर एक दुकानदार को 20% की हानि होती है, बताइए वह एक रुपए में कितनी टॉफियां बेचे कि उसे 20% का लाभ हो। ठीक है, क्लियर है ना। चलिए, एक रुपए में उसने क्या किया, 12 टॉफियां बेचने पर एक दुकानदार को 20% की हानि हुई। देखिए, कोई भी चीज अपने आप में 100% होती है, यह बात आप जानते हैं। जब 20% की हानि हुई 100 में से, तो इसका मतलब 80%, और 20% का हमें लाभ चाहिए तो 100 की चीज को हम 120 में बेचेंगे तभी तो 20% का फायदा होगा। क्लियर है ना सभी को। तो चलिए, 40 से कट जाएगा दो बार में, 40 से कट जाएगा तीन बार में, तो इनका रेशियो निकल के आ गया दो रेशियो तीन, दो रेशियो तीन निकल के आ गया। ठीक है, दो रेशियो तीन निकल के आ गया। अब देखिएगा, एक रुपए में हम 12 टॉफियां बेच रहे थे, है ना, 12 टॉफियां, यानी कि यहां पे अनुपात में हम कितनी बेच रहे हैं, 3, और रियल में कितनी बेच रहे हैं, 12। तो 3 से 12 कितने गुना पर है, 4 गुना। जब ये 4 गुना है तो ये भी आपका कितना हो जाएगा भैया, 4 गुना, तो 2 चौके 8। ठीक है, तो हमको यहां एक रुपए में कितनी टॉफियां बेचनी है, 8। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। पहले हम कितनी बेच रहे थे, 12 टॉफियां बेच रहे थे, तो 20 की हानि हो रही थी। अगर हम 8 बेचेंगे तो हमें 20 का फायदा हो जाएगा। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक दुकानदार कुछ संतरे 5 रुपए में 4 की दर से खरीदता है तथा 4 रुपए में 5 की दर से बेच देता है। पूरे व्यवसाय में प्राप्त लाभ अथवा हानि प्रतिशत ज्ञात करें। यह प्रश्न मैंने आपको पहले भी बहुत बार बताए हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं ये क्वेश्चन। करने का तरीका है रुपए वस्तु रुपए वस्तु लिख लेना है। रुपए के नीचे रुपए लिखिए, पांच रुपए हैं तो पांच लिखिए, वस्तु के नीचे वस्तु लिखिए, वस्तु चार है। फिर बाद में रुपए चार हैं और वस्तु पांच है, रुपए के नीचे रुपए, वस्तु के नीचे वस्तु लिख लेना है। अंदर वाली संख्याओं का पहले मल्टीप्लाई करना है, तो चार चौके सोलह, माइनस करना है उसमें से बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई, तो पांच गुने पांच पच्चीस, बटे में रखना है बाहर वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई और गुने कर देना है सौ। अब सोलह में से पच्चीस नहीं घटेगा, माइनस का नौ आएगा। माइनस ही बताता है कि आपको इस प्रश्न में हानि होगा, माइनस ही बता रहा है, ठीक है। बटे में कितना पच्चीस और गुने सौ, पच्चीस से सौ चार बार में कटेगा, नौ चौके छत्तीस, तो छत्तीस परसेंट का आपको हानि होगा, हानि होगा छत्तीस परसेंट का। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि इस वीडियो के अंत में मैं कैलेंडर से रिलेटेड कुछ जानकारी आपको दूंगा। तो यहां पे एक प्रश्न है जो एक बच्चे ने मुझे कमेंट किया है, यदि 27 फरवरी 2011 को रविवार था तो 1 मार्च 2012 को सप्ताह का कौन सा दिन होगा? रेलवे का एग्जाम चल रहा है जिसमें कि कैलेंडर बहुत इंपॉर्टेंट है, यह बात मुझे मालूम है, इसीलिए मैं ये इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो यहां पे क्लियर हो जाएंगे। चलिए 27 फरवरी 2011, सबसे पहले तो आपको यह देखना होता है कि ये जो 2011 है ये साधारण वर्ष है या लीप वर्ष है। 2011 से हम 12 में जा रहे हैं, 2011 से हम 12 में जा रहे हैं, तो जो दूसरे वर्ष में हम जा रहे हैं वो साधारण वर्ष है या लीप वर्ष है, ये जानकारी केवल आपको होनी चाहिए। बहुत से बच्चे ऐसे भी होंगे जिनको ये नहीं पता कि लीप वर्ष क्या होता है। मैं बताता हूं लीप वर्ष क्या होता है। जिनकी लास्ट की दो डिजिट चार से कट जाए वो लीप वर्ष होता है। लीप वर्ष में फरवरी का महीना उनतीस का होता है, चार साल बाद उनतीस का महीना आता है ना फरवरी का, वो लीप वर्ष में ही आता है। और जानकारी कैसे प्राप्त होगी कि लीप वर्ष है, लास्ट की दो डिजिट चार से कट जाए। जैसे अब लास्ट की दो डिजिट बारह है ना, बारह को चार से कटाओगे चार तिरिक का बारह पूरा कट जाएगा, तो ये हमारा लीप वर्ष है। चलिए जो प्रश्न है पहले उसे देख लेते हैं। यदि 27 फरवरी 2011 को रविवार था, बोला गया है 27 फरवरी, 27 फरवरी 2011 को कौन सा दिन था? रविवार का दिन था, ठीक है, रविवार का दिन था। और पूछा कब का है? 2011 1 मार्च का। देखिए एक चीज मैं आपको बता दूं, आज कौन सा दिन है? आज की अगर मैं बात करूं तो आज 10 तारीख है। कितना तारीख है आज? आज 10 तारीख है। और आज दिन कौन सा है भाई? आज 10 तारीख है, महीना कौन सा है? जून चल रहा है। आज 10 जून है और दिन कौन सा है आज का? सोमवार का। आज से बता रहा हूं मैं आपको, जितने बच्चे आज वीडियो देख रहे हैं, ठीक है, 10 जून को सोमवार है और ईयर कौन सा चल रहा है? ये 2024।
10 जून 2024 को सोमवार है, ठीक है। अब सेम डेट में हम आगे जाएंगे एक साल बाद, बिल्कुल सेम डेट में, बिल्कुल सेम डेट में जाएंगे, यानी कि 10 जून को ही आगे जाना है हमको। 10 जून 2024 की जगह 2025 में जाना है, तो कौन सा दिन होगा याद रखना, ये यही तो इंपॉर्टेंट चीज है। जब हम सेम डेट में सेम महीने में एक वर्ष आगे बढ़ते हैं तो जो दिन हमें दिया गया था ना वो एक दिन आगे हो जाता है, यानी कि सोमवार से बढ़कर के मंगलवार हो जाएगा। यहां पे एक दिन आगे बढ़ते हैं हम, केवल एक दिन, याद रखना इस चीज को कि आज 10 जून 2024 को सोमवार है तो अगले बरस 10 जून 2025 को मंगलवार होगा, ठीक है, 10 2025 को मंगलवार होगा, ये चीज आपने नोट कर लेना। अब बिल्कुल इसी तरीके से 27 फरवरी 2011 को रविवार है, तो 27 फरवरी 27 फरवरी 2012 को कौन सा दिन होगा? यहां से एक दिन आगे बढ़ा दो, रविवार से एक दिन आगे बढ़ा दो, सोमवार होगा, ठीक है, सोमवार होगा। अब हमसे पूछा कब है? 1 मार्च का, ठीक है। अब देखो ये 2012 कैसा ईयर है? लीप वर्ष है। लीप वर्ष में फरवरी का महीना 29 का होगा, तो 27 के बाद 28, 28 के बाद 29, फिर 29 पे ही महीना खत्म हो जाएगा फरवरी का, उसके बाद में 1 मार्च आ जाएगी। अब देखो 27 तारीख का सोमवार है तो 28 तारीख का कौन सा दिन होगा? मंगलवार होगा, 29 का बुधवार होगा और 1 तारीख का गुरुवार होगा, 1 मार्च का। हो गया सवाल का आंसर, ये इस प्रश्न का सही आंसर है गुरुवार, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई। अब इसमें कंफ्यूजन कब होगा आपको, वो चीज मैं अभी क्लियर कर देता हूं, क्योंकि बच्चों का एग्जाम चल रहा है रेलवे का, अगर ये प्रश्न फंस गया तो आपको दिक्कत हो जाएगी। अब मैं आपको जो चीज सिखा रहा हूं उसे समझिए, ये वाला कॉन्सेप्ट समझ गए ना आप, ये वाला समझ गए। जैसे मान लीजिए 4 फरवरी, मैं आपको क्वेश्चन अलग से दे रहा हूं, चार फरवरी, 4 फरवरी 2012 को, 2012 को कोई सा भी दिन ले लेता हूं, वैसे मुझे पता नहीं है 4 फरवरी 2000 कौन सा दिन था, मैं ले लेता हूं रविवार था, मान लीजिए, एक समझाने के लिए ले लेता हूं, ठीक है। 4 फरवरी 2012 को रविवार था, तो अब आ जाइए 4 फरवरी के बाद में मार्च का महीना ले लेता हूं मैं, मैं ले लेता हूं मान लीजिए 6 मार्च, 6 मार्च 2013 को कौन सा दिन होगा, हमें नहीं पता कौन सा दिन होगा, यह सवाल मैंने ले लिया मान लीजिए। अब देखो मैंने आपको एक चीज बताई है कि जब सेम डेट में आगे बढ़ोगे, 4 फरवरी 2012 को रविवार था, अब बिल्कुल 4 फरवरी, बिल्कुल 4 फरवरी, ठीक है, 4 फरवरी 2012 से 2013 में आइए, तो रविवार की जगह एक दिन में बढ़ा दूंगा तो सोमवार हो जाएगा। भाई यही चीज तो मैंने अभी तक आपको सिखा रहा हूं, यही चीज मैं आपको सिखा रहा हूं, लेकिन ये चीज यहां पे सोमवार नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? इसी चीज को तो मैं बता रहा हूं कि 4 फरवरी के बाद में 4 फरवरी अगले नेक्स्ट ईयर आओगे तो 2013 तो एक साधारण वर्ष है, लेकिन 2012 एक लीप वर्ष है, इसमें फरवरी का महीना 29 का रहेगा, तो इसमें एक दिन एक्स्ट्रा ऐड होगा 29 का।
जब आप देखो 10 जून से 2024 से 10 जून 2025 में आए थे, तो 2024 में तो फरवरी का महीना काउंट हुआ नहीं, वो तो निकल चुका। 2025 में काउंट हुआ है, लेकिन 2025 में फरवरी का महीना 28 दिन का होगा, क्योंकि ये साधारण वर्ष है। जब हमारा लीप वर्ष काउंट होगा और उसमें 29 का महीना रहेगा तो एक दिन एक्स्ट्रा ऐड होगा, यानी कि रविवार से एक दिन आगे आएंगे तो सोमवार, ठीक है, सोमवार, और एक दिन एक्स्ट्रा ऐड होगा ये 29 वाला, तो सोमवार नहीं मंगलवार यहां पे हो जाएगा। दो दिन ऐड होते हैं। फिर जब हमारा लीप वर्ष काउंट हो जाता है तो सेम डेट में, सेम डेट में दो दिन ऐड होते हैं जब लीप वर्ष काउंट हो जाता है। और जब लीप वर्ष काउंट नहीं होता, देखो यहां पे लीप वर्ष काउंट नहीं हुआ, यहां पे 29 का फरवरी काउंट नहीं हुआ, 28 का काउंट हुआ था, ठीक है, एक दिन एक्स्ट्रा ऐड हुआ। लेकिन जब 29 का महीना काउंट होगा तो दो दिन ऐड होगा, याद रखना सेम डेट में। यहां पे भी नहीं काउंट हुआ था, देखो फरवरी का महीना 2011 में, 2011 साधारण है, 28 का रहेगा। जब हम 27 फरवरी नेक्स्ट ईयर आए तो 27 तक ही तो आए, 29 का दिन तो बाद में ऐड हुआ, हमने बाद में देखो लगा लिया। तो याद रखना ये सारा कॉन्सेप्ट आप अच्छे तरीके से आज सीख चुके होंगे, तो एक लाइक तो बनता है भाई। सारी डाउट क्लियर हो गए ना? चलिए आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।